हेलो गाइज, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने Instagram Account को परमानेंटली डिलीट कर सकते हो। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज, Instagram Account को परमानेंटली डिलीट करने के लिए सबसे पहले अपने मोबाइल में इंस्टाग्राम ऐप को ओपन कर लेना है। तो इंस्टाग्राम ऐप को ओपन करने के बाद अब आपको यहाँ पे नीचे में अपने प्रोफाइल आइकन पे क्लिक कर लेना है। तो प्रोफाइल आइकन पे क्लिक करने के बाद अब आप अपने इंस्टाग्राम प्रोफाइल पेज पे आ जाओगे। तो आपको यहाँ पे सबसे ऊपर राइट साइड में थ्री लाइन दिख जाएगा। तो आपको थ्री लाइन के ऊपर क्लिक कर लेना है। तो थ्री लाइन पे क्लिक करने के बाद अब आपको सामने ही एक ऑप्शन दिख जाएगा सेटिंग एंड प्राइवेसी। तो आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी पे क्लिक कर लेना है। तो सेटिंग एंड प्राइवेसी पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे सबसे ऊपर ही एक ऑप्शन दिख जाएगा अकाउंट सेंटर। तो आपको अकाउंट सेंटर पे क्लिक कर लेना है। तो अकाउंट सेंटर पे क्लिक करने के बाद अब आपको सामने ही एक ऑप्शन दिख जाएगा पर्सनल डिटेल्स। तो आपको पर्सनल डिटेल्स पे क्लिक कर लेना है। तो पर्सनल डिटेल्स पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल। तो आपको अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल पे क्लिक कर लेना है। तो अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा डीएक्टिवेशन और डिलेशन। तो आपको डीएक्टिवेशन और डिलेशन पे क्लिक कर लेना है। तो डीएक्टिवेट और डिलेशन पे क्लिक करने के बाद अब आपके सामने आपका Instagram Account दिख जाएगा। तो आपको अपने Instagram Account पे क्लिक कर लेना है। तो Instagram Account पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दो ऑप्शन दिख जाएगा, डीएक्टिवेट अकाउंट और डिलीट अकाउंट। तो गाइस, अगर आप Instagram Account को टेम्पोरली डीएक्टिवेट करना चाहते हो तो डीएक्टिवेट अकाउंट को सिलेक्ट कर लेना है। लेकिन हम अभी अपने Instagram Account को परमानेंटली डिलीट कर रहे हैं, तो हमें यहाँ से डिलीट अकाउंट को सिलेक्ट कर लेना है। तो डिलीट अकाउंट को सिलेक्ट करने के बाद नीचे कंटिन्यू पे क्लिक कर लेना है। तो कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद अब आपके सामने एक पेज आ जाएगा डिलीटिंग your Instagram account. तो गाइज, आपको यहाँ से एक रीजन को सिलेक्ट कर लेना है कि आप क्यों अपना Instagram Account को परमानेंटली डिलीट करना चाहते हो। तो जैसे कि मैं यहाँ सिलेक्ट कर रहा हूँ क्रिएट ए सेकेंड अकाउंट। तो आप अपने हिसाब से कोई भी रीजन को सिलेक्ट कर सकते हो। तो रीजन सिलेक्ट करने के बाद नीचे कंटिन्यू पे क्लिक कर लेना है। तो कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे फिर से कंटिन्यू पे क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे तो आपके सामने एक पेज आ जाएगा री इंटर your password. तो गाइज, आपको यहाँ पे Instagram Account का पासवर्ड डाल देना है। तो पासवर्ड डालने के बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे तो अब आपके सामने एक पेज आ जाएगा कंफर्म परमानेंट अकाउंट डिलीशन। तो गाइज, अपने Instagram Account को परमानेंटली डिलीट करने के लिए आपको डिलीट अकाउंट पे क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही आप डिलीट अकाउंट पे क्लिक करोगे तो आपका Instagram Account permanently delete हो जाएगा। तो गाइज, आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि Instagram Account को डिलीट करने के बाद 30 दिनों तक लॉगिन नहीं करना। अगर आप 30 दिनों तक लॉगिन नहीं करोगे तो आपका Instagram Account पूरी तरह से डिलीट हो जाएगा। तो अगर आप Instagram Account को डिलीट करने के बाद रीएक्टिवेट करना चाहते हो तो आप 30 दिनों के अंदर ही अपने Instagram Account को लॉगिन करके रीएक्टिवेट कर सकते हो। तो गाइस, यही था Instagram Account को परमानेंटली डिलीट करने का सिंपल सा प्रोसेस। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।